तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने इस railway YouTube channel railway enquiry के एक और नए इंटरेस्टिंग रेलवे वीडियो में। तो दोस्तों, हरियाणा के दक्षिणी और राजस्थान के उत्तरी भाग के यहाँ पर लगातार मांग थी कि राज्य की राजधानी और देश की राजधानी यानी कि जयपुर और दिल्ली से उस सेक्शन का जुड़ाव यहाँ पर हो जाए। जी हाँ दोस्तों, नारनौल वासी, नीमराणा वासी लोगों की यहाँ पर लगातार मांग बनी हुई थी कि इन लोगों की जो कनेक्टिविटी है वो राजस्थान राज्य की राजधानी जयपुर और भारत देश की राजधानी दिल्ली से यहाँ पर जुड़ने की जो बात थी यहाँ पर चल रही थी। खैर, हम बात करते हैं कि यहाँ पर जो दोस्तों Bhiwani है, Bhiwani को डेहरका बालाजी से जोड़ने के लिए एक फास्ट एक्सप्रेस ट्रेन का, पैसेंजर एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन के यहाँ पर जो बात है वो यहाँ पर चल रहा है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेलवे की ओर से इसका ट्रेन नंबर भी यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है। ट्रेन नंबर चौदह हज़ार सात सौ पाँच और चौदह हज़ार सात सौ छः जो है Bhiwani से जयपुर के ढेरका बालाजी तक यहाँ पर संचालित की जाएगी। हालांकि अभी भी यहाँ के लोगों में रोष होगा कि ये जो ट्रेन है सीधा जयपुर तक संचालित नहीं हो रही है, ताकि यहाँ के लोगों को जो है सीधी कनेक्टिविटी मिल सके, क्योंकि डेहरका बालाजी जो है जयपुर जंक्शन से फिर भी काफ़ी ज़्यादा जो दूर है हो जाता है। फिलहाल बात करते हैं इसके Timetable को लेकर के। तो दोस्तों इस पहले बात कर लेते हैं दोस्तों इसके रैक को लेकर के। तो इसमें ग्यारह यहाँ पर टोटल कोच होने वाले हैं, जिसमें से नौ इसमें जनरल कोच होंगे और दो एस एल आर कोच होने वाले हैं। और इसको एक एक्सप्रेस ट्रेन का दर्जा दिया जाएगा जिसमें सभी के सभी पैसेंजर कोचेज अवेलेबल होंगे। ग्यारह डिब्बों की ये ट्रेन है जिसको प्राइमरी मेंटेनेंस Bhiwani में दिया गया है। ये जो ट्रेन है दोस्तों रोजाना Bhiwani से सुबह के पाँच बजकर के पैंतालीस मिनट पर रवाना होगी और दोस्तों रेवाड़ी पहुंचेगी ये ट्रेन सुबह के सात बजकर के चालीस मिनट पर। पाँच मिनट का हॉल्ट लेने के बाद में नीम का थाना पहुंचेगी ये ट्रेन सुबह के नौ बजकर के इक्यावन मिनट पे। दो मिनट का हॉल्ट लेने के बाद में दोस्तों ये नीम का थाना से रवाना होगी, रींगस पहुंचेगी सुबह के दस बज के चालीस मिनट पे। पाँच मिनट का हॉल्ट रींगस में दिया गया है और उसके बाद में इसका आखिरी हॉल्ट है दोस्तों यहाँ पर बारह बजकर के बीस मिनट पे। इसके बीच में दोस्तों यहाँ पर स्टेशन है जिनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, तो आप प्लीज़ वीडियो को यहाँ पर आखिर तक देखिए। वापसी के दौरान डेहरका बालाजी से ये जो ट्रेन है दोस्तों शाम को तीन बजकर के पचास मिनट पर रवाना होगी और रींगस पहुंचेगी ट्रेन शाम के चार बजकर के पचास मिनट पे। पाँच मिनट का हॉल्ट लेने के बाद में नीमका थाना पहुंचेगी ट्रेन शाम के पाँच बजकर के बावन में बयालीस मिनट पे। और दोस्तों यहाँ पर दो मिनट का हॉल्ट लेकर के ट्रेन आगे निकल जाएगी रेवाड़ी के लिए, जहाँ ये पहुंचेगी रात के आठ बज के पच्चीस मिनट पे। पाँच मिनट का हॉल्ट लेने के बाद में ट्रेन आगे निकल जाएगी सीधा Bhiwani के लिए। Bhiwani पहुंचेगी ट्रेन रात के दस बजकर के दस मिनट पे। दोनों ओर से ये जो ट्रेन है दोस्तों चरखी दादरी, झाड़ली, कोसली, रेवाड़ी, कुंड, काठूवास, आगे दोस्तों अटेली, नारनौल, निजामपुर, ताबला और मंडोना, नीम का थाना, कानावत, श्री माधोपुर, रिंगस, गोविंदगढ़ मालिकपुर, चौमू सामोद, गोविंदगढ़ मालिकपुर, ये जो हॉल्ट है दोस्तों यहाँ पर दिए गए हैं। हालांकि गोविंदगढ़ मालिकपुर जो है दो बार लिख दिया गया है। तो दोस्तों ये एक पैसेंजर ट्रेन ही है जो कि भारतीय रेलवे की तरफ से इसको एक एक्सप्रेस ट्रेन के तौर पर यहाँ पर संचालित किया जाएगा। खैर एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ पर नारनौल वासियों के लिए खुशी की लहर भी है, लेकिन कहीं ना कहीं वो लोग जो है अभी भी मायूस होंगे। फिलहाल आप लोग क्या सोचते हैं इस चीज़ के बारे में मुझे लिख करके जरूर से बताइएगा। उम्मीद करूँगा आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर देना। उम्मीद मिलते हैं अभी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।